हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। मुझे सैमसंग का जो S21 अल्ट्रा है वो इतना ज़्यादा पसंद आया कि मैंने सोचा कि एक और S21 सीरीज़ का फ़ोन जो है वो लिया जाए। तो S21 अल्ट्रा में आज भी मेरा जो प्राइमरी सिम है वो लगा हुआ है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जो प्राइमरी सिम है वो मेरे S21 अल्ट्रा के अंदर ही है और 12 प्रो मैक्स रख दिया मैंने। इतने ज़्यादा पसंद आ गए मुझे सैमसंग के फ़ोन्स कि सोचा चलिए और एक ले लेते हैं और आपके साथ जो है मेरा एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। इतना अच्छा रिस्पॉन्स रहा आपका लास्ट वीडियो के अंदर, जहाँ पे मैंने स्विच किया तो मैंने सोचा ये कर लेते हैं। और अभी इस बार मैं बॉक्स की बात नहीं करूँगा, ठीक है? आप लोगों को पसंद नहीं आया ना बॉक्स की बात, तो बॉक्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि बॉक्स में कुछ है नहीं। जैसे एप्पल ने निकाल दिया चार्जर और सैमसंग ने उसका मजाक उड़ाया था, तो उस बारे में हम बात नहीं करेंगे कि सैमसंग ने मजाक उड़ाने के बाद भी फिर से अपने बॉक्स में से भी निकाल दिया। तो हम बॉक्स को जो है साइड में रख देते हैं, इज्जत से रखा मैंने, आप ये मत सोचना कि मैंने फेंका है इसको, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिया है S21 5G, 5G इसका नाम है। अभी आप लोग में से बहुत लोग बोलेंगे 5G 5G क्यों बोलते हो, 5G तो आया नहीं। 5G इसका नाम रखा है कंपनी ने, इसलिए मैं इसको 5G नाम से बुलाता हूँ। S21 अल्ट्रा 5G के बाद मैंने S21 5G लिया है और किस तरीके का मेरा एक्सपीरियंस रहता है, इनिशियल इंप्रेशंस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी जो है अफोर्डेबल फ़ोन है as compare to S21 ultra. यहाँ पे इसको सत्तर हज़ार में सैमसंग ने जो है निकाला है और इसके अंदर एक ख़ास चीज़ है, सुनाई दे रही है आपको ये क्या ख़ास चीज़ है, उसके बारे में भी हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे पोजिशनिंग कहाँ पे किया है सैमसंग ने वो देख लेते हैं। ये है iPhone 12 और ये है iPhone 12 mini. ये जो है तीन फ़ोन्स ये एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हैं मैं समझता हूँ। 12 mini जो है इसका एक अलग ही मार्केट है और इनफैक्ट एप्पल का ये एक्सपीरियंस थोड़ा सा फ्लॉप ही रहा है। 12 mini इतना अच्छा बिक नहीं रहा है और एप्पल ने इसका प्रोडक्शन भी हाफ कर दिया है, क्योंकि ये छोटा फ़ोन है, हर किसी के बस की बात नहीं है इसको यूज़ करना। मैं भी जो है इतना छोटा फ़ोन शायद प्रेफर ना करूँ, बड़े फ़ोन की अब आदत जो है हो चुकी है। तो 5.4 इंच का डिस्प्ले वाला ये फ़ोन है 12 mini, जो कि इसका कॉम्पिटिटर होते हुए भी इसका कॉम्पिटिटर नहीं है, क्योंकि प्राइस जो है इसके जितना ही है, बट ये एक अलग सेगमेंट का फ़ोन है और ये इसके कॉम्पिटिशन के लिए बना ही नहीं है। जो बना है वो है iPhone 12, ठीक है। 12 mini से भी कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन सब चीज़ें सेम है, सिर्फ जो डिस्प्ले है और बैटरी है ये दो फ़र्क है 12 और 12 mini के अंदर। तो यहाँ पे 12 है, 12 का जो क्राइटेरिया है उसको लेते हुए S21 के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि S21 जो ले सकता है वो शायद 12 के लिए भी जाने का सोच रहा होगा। तो यहाँ पे कुछ प्लस पॉइंट्स है, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है, जो भी है इस वीडियो में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात करते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पे सैमसंग ने सत्तर हज़ार का जो फ़ोन निकाला है, इसमें जो खास चीज़ दिया है वो है इसकी प्लास्टिक बैक। अब यहाँ पे बताइए मुझे, आप थोड़े दिन पहले तक ये चीज़ें हम एक्सेप्ट नहीं करते थे। बजट सेगमेंट में भी एक मिड रेंज का जो सेगमेंट होता है जहाँ पे ग्लास बैक वाले सब फ़ोन्स मिलते हैं, फिर वहाँ पे अगर एक फ़ोन आता है सेम सेगमेंट का जिसके अंदर प्लास्टिक की बैक दी हुई होती है, तो वो जो है जनरली एक्सेप्ट नहीं की जाती, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्ट की जा रही है क्योंकि कॉस्ट कटिंग के लिए सैमसंग ने ये चीज़ किया है, ऐसा लोगों का बोलना है। मैं प्रेफर तो नहीं करूँगा सत्तर हज़ार रुपये देके एक प्लास्टिक बैक वाला फ़ोन अपने हाथ में रखने को। देखिए यहाँ पे मेटालिक फिनिश वाला पेंट तो सैमसंग ने इस पर दिया है, ये चीज़ आपको एग्री करना पड़ेगा। दिखने में भी फ़ोन प्यारा है, अच्छा है, खूबसूरत है, लेकिन अगेन वो एक बात आ जाती है कि जो मटेरियल का चॉइस है वो प्रीमियम नहीं है, वो अच्छा नहीं है। इससे आप एग्री करेंगे तो ठीक है, नहीं एग्री करेंगे तो आपकी मर्जी। और जहाँ पे एप्पल जैसी कंपनी जो मतलब पब्लिक को ऐसा लोगों का परसेप्शन है कि लूटती है और महंगे ओवर प्राइस डिवाइसेस निकालती है, वो ग्लास बैक के फ़ोन्स निकालती है अपने ऑलमोस्ट कंप्लीट रेंज के अंदर। जहाँ पे अगर एस सी ट्वेंटी ट्वेंटी की बात ले ले जो कि अराउंड thirty thirty two thirty three thousand का मिल जाता है आराम से, और आईफोन टेन आर की बात ले ले तो उसके अंदर भी ग्लास बैक आता है। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा ये सैमसंग का मूव अजीब सा लगा। लेकिन यहाँ पे जो डिज़ाइन है इट इज़ मच बेटर, मतलब एक खूबसूरती भी होनी चाहिए डिज़ाइन के अंदर, जो कि इसके अंदर है, जो कि मुझे S21 अल्ट्रा के अंदर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिली। यहाँ पे देखिए S21 अल्ट्रा किस तरीके का दिखता है, बहुत ही ज़्यादा बल्कि और बहुत ही ज़्यादा अजीब सा फ़ोन है। हालांकि देखिए मेरे पास ट्वेल्व प्रो मैक्स भी है जो कि बल्कि फ़ोन है, लेकिन इसके अंदर अपनी एक खूबसूरती। यहाँ पे मैं केस लगा के रखा हूँ, केस के बारे में आगे बताऊंगा आने वाले वीडियोस के अंदर। लेकिन यहाँ पे ये जो इस टाइप का बल्क दिया है S21 अल्ट्रा के अंदर, उसके मुकाबले मुझे ये जो सेटअप है इसका ये काफ़ी बेहतर लगा। लुक जो है एक्चुअली मुझे ठीक लगा इसका। लेकिन अगेन ये लुक अच्छा है बट प्लास्टिक बैग की वजह से जो मज़ा है वो ख़राब हो जाता है, इन हैंड फील जो है वो इसकी ख़राब हो जाती है। बाकी अगर आप देखेंगे तो मेटल के साइड्स इसमें दिए हुए हैं और यहाँ पे एक छोटा सा कैमरा बम्प है जो कि खूबसूरत लगता है, एक अलग सा डिज़ाइन है थोड़ा है उससे बेहतर है। और बॉटम में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक स्पीकर दिया हुआ है, डुअल स्पीकर का सेटअप है, एक स्टीरियो स्पीकर यहाँ पे एक बॉटम में है और यहाँ पे टाइप सी पोर्ट भी है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। लास्ट वीडियो में मैं बोलना भूल गया, देखिए जो अप्रिशिएट करने की बात है अप्रिशिएट करेंगे, जिसको बुराई करनी है बुराई करेंगे। यहाँ पे एप्पल जो है देता है लाइटनिंग पोर्ट और यहाँ पे सैमसंग देता है टाइप सी पोर्ट, जो कि सभी एंड्रॉइड मैन्युफैक्चरर्स दे रहे हैं और एप्पल को भी ये देना चाहिए। Type C port is one of the most important things in 2021। Lightning port का देखिए ज़रूरत नहीं पड़ती है डे टू डे लाइफ में हम लोगों को जिनके पास एप्पल का इकोसिस्टम है, ठीक है। अब मैक है एयर ड्रॉप हो गया, एयरपॉड्स है डायरेक्ट कनेक्ट हो गए, और आईपैड है एयर ड्रॉप हो जाता है, सब चीज़ इकोसिस्टम में अमेजिंग तरीके से चलती है। लेकिन जब बात आती है दूसरे चीज़ों के साथ उसकी कंपैटिबिलिटी की, तो type C port is the most important thing मेरे हिसाब से। इसके अलावा बटन प्लेसमेंट, अगेन मुझे सैमसंग का जो ये बटन प्लेसमेंट है आई डोंट लाइक इट. क्यों पसंद नहीं है? क्योंकि यहाँ पे ही आपको पावर ऑन ऑफ बटन दिया है और वॉल्यूम रॉकर दिया हुआ है। इससे होता क्या है, अब आपको स्क्रीनशॉट लेना है, मैं बता दूं आपको इसमें फर्क क्या पड़ जाता है और क्यों मैंने लास्ट टाइम इसके बारे में जो है बताया लेकिन अच्छे तरीके से नहीं बताया, तो मुझे यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहिए। अब मुझे यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है मेरे आईफोन में, तो यहाँ पे मैंने पकड़ा है अपने आईफोन को हाथ में और एक ही हाथ से मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और मेरा काम जो है हो जाता है। बट यहाँ पे क्योंकि स्क्रीनशॉट अगर बटन से मुझे लेना है तो दोनों ही बटन्स जो है यहाँ पे देने की वजह से ये कन्वीनियंट नहीं रहता है। तो क्या फ़र्क पड़ता है सैमसंग अगर वहाँ पे दूसरे साइड पे दे दे तो क्या ये एप्पल की कॉपी मानी जाएगी? I don't know. इसके अलावा यहाँ पे सिम ट्रे है जिसके अंदर डुअल सिम लग जाता है, ई सिम वाला झंझट यहाँ पे सैमसंग ने नहीं रखा। और सामने की तरफ अगर आप देखते हैं तो 6.2 इंच का यहाँ पे डिस्प्ले है, which is a very beautiful display. Samsung के सभी डिस्प्ले जो है बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, खूबसूरत होते हैं और एप्पल को भी जो डिस्प्ले प्रोवाइड करता है, सैमसंग प्रोवाइड करता है, एलजी प्रोवाइड करता है, तो यहाँ पे जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो टॉप नॉच है इन दोनों ही फ़ोन्स के अंदर। डिस्प्ले यहाँ पे दिया हुआ है वेरिएबल रिफ्रेश रेट वाला एल टी पी ओ टेक्नोलॉजी वाला अडेप्टिव डिस्प्ले। अभी अडेप्टिव डिस्प्ले है, इसका मतलब ये है कि इसका जो रिफ्रेश रेट है ये वेरी करता है। जब ऐसी स्टेबल रहेगा तो 40 48 हर्ट्ज पे इसका रिफ्रेश रेट रहता है, लेकिन जब ये यूज़ करते हो आप तो ये 120 हर्ट्ज पे चलता है, which is a very nice thing. और ये एक 1080p पैनल है जो कि एक स्मार्ट मूव है। इससे ज़्यादा रेजोल्यूशन का पैनल आप iPhone 12 में जो है वो देखने मिलेगा सैमसंग के मुकाबले, लेकिन ये जो रेजोल्यूशन है 1080p वाला ये भी जो है मोर देन इनफ है और आपको कभी भी इसकी कमी महसूस नहीं होगी। मुझे तो लगता है 1080p से ज़्यादा के जो डिस्प्लेज आते हैं फ़ोन के अंदर उसकी जनरली आपको ज़रूरत नहीं है, अननेसेसरी वो बैटरी जो है वेस्ट होती है आपकी। तो ये अच्छी बात है, इसको मैं सरकास्टिकली नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक्चुअली मीन करके बोल रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे जो रिफ्रेश रेट वेरिएबल है वो 10 हर्ट्ज तक नहीं जाता। जैसे हमने देखा S21 अल्ट्रा में हमारे कि जो वेरिएबल रिफ्रेश रेट है वो 10 हर्ट्ज तक चला जाता है कम होके, तो इसके अंदर जो है वो 40 हर्ट्ज तक जाता है। और ये इसका फ़ायदा ये होता है कि आपकी बैटरी जो है काफ़ी सेव होती है, लेकिन बैटरी के बारे में आगे बात करेंगे हम लोग। इसके बाद अनलॉकिंग फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है दो अनलॉकिंग फीचर्स, एक फेस आईडी है और दूसरा टच आईडी। टच आईडी मुझे इसका बहुत अच्छा लगा, एक्चुअली बहुत अच्छा लगा, वेरी फास्ट, वेरी जो है स्मार्टली सैमसंग ने इसको यहाँ पे लगाया हुआ है कि आपकी फिंगर जो है नेचुरली वहाँ पे जाके प्रेस हो जाती है और 99% ऑफ द टाइम्स वो अनलॉक हो जाएगा। बहुत एक्यूरेट है, बहुत अच्छा है। लेकिन फेस आईडी कचरा है इसका। फेस आईडी में कैमरा का इस्तेमाल किया जाता है, एप्पल की तरह नहीं कि ट्रू डेप्थ कैमरा सिस्टम यहाँ पे दिया हुआ है जो कि बायोमेट्रिक सिक्योरिटी आपको प्रोवाइड करता है, वैसा नहीं है। और रात के अंधेरे में एकदम ज़्यादा अंधेरा होगा, लाइट नहीं होगी, बिल्कुल एक्सटर्नल सोर्स नहीं होगा, डिस्प्ले की ब्राइटनेस डिम होगी, तो वो भी जो है यहाँ पे अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा, इनफैक्ट काम करेगा ही नहीं, आपको टच आईडी ही यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन टच आईडी है तो कोई टेंशन लेने वाली बात आपको नहीं है। अब बात कर लेते हैं प्रोसेसर, रैम और रोम के बारे में। रोम इसके अंदर आता है वन ट्वेंटी एट जी बी का और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का, which is more than enough. S D card इसमें आप नहीं लगा सकते, जो कि अच्छी बात है। एस डी कार्ड जो है एक सिक्योरिटी का फेलियर ही मैं बताऊंगा, क्योंकि किसी ने आपका मेमोरी कार्ड निकाल लिया, आपका डेटा आराम से चुरा सकता है। तो ये एक अच्छी बात है कि सैमसंग ने यहाँ पे एक्सपेंडेबल स्टोरेज हटा दिया। बहुत लोग डिसएग्री करेंगे, लेकिन मेरी ये सोच है। रैम की अगर बात करें तो यहाँ पे आठ जी बी का रैम आपको देखने मिलता है इसके अंदर, जो कि मेरे हिसाब से कम है। अब बोलेंगे कि आईफोन जो है सेम कैटेगरी वाला, उसके अंदर तो चार जी बी का ही रैम आता है, लेकिन मैंने ये प्रूफ कर दिया अपने स्पीड टेस्ट के अंदर कि मेरे ट्वेल्व प्रो मैक्स का जो छः जी बी का रैम है that is better than Samsung का बारह जी बी का रैम। मतलब रैम की क्वालिटी ख़राब नहीं है, लेकिन जो ऑप्टिमाइजेशन इसके अंदर एप्पल ने देके रखा है दैट इज़ जस्ट अमेजिंग. और एक और स्पीड टेस्ट कर लेंगे अगर आपको चाहिए तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या सच है क्या झूठ है। अब बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर इसमें कमाल का दिया हुआ है Exynos 2100। अब कमाल का क्यों बोल रहा हूँ, ये सरकास्टिकली बोल रहा हूँ, ये मुझे पहले बताना पड़ता है आप लोगों को, क्योंकि कुछ लोग समझते नहीं है और नाराज़ हो जाते हैं। 2100 जो Exynos वाला दिया हुआ है ये जो है हम लोगों के साथ एक धोखा है मेरे हिसाब से। यहाँ पे आना चाहिए था स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर, लेकिन ये देखे रखा है। अब इसका फायदा ये है कि ये प्रोसेसर जो है अच्छा है, काफ़ी फास्ट है, फाइव नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे फाइव जी चिपसेट है ये, और आपको फाइव जी की टेक्नोलॉजी आगे जब आएगी तो यूज़ कर पाएंगे आप, और regular day to day use में कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन इसका एक बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट है, वो बताता हूँ। और अब ये सरकास्टिकली बोल रहा हूँ कि ये जो है आपको सर्दी में गर्मी का एहसास देगा।
सर्दियों के अंदर या गर्मी हो, हमेशा ये जो फ़ोन है आपका हीट करते रहेगा। मैंने S twenty one ultra use किया है काफ़ी दिन से और मेरे हाथों को इसने ठंडा होने नहीं दिया कभी भी। हमेशा मेरे हाथ गर्म रहते हैं, कोई ग्लव्स पहनने की ज़रूरत नहीं, कोई एक्सटर्नल हीटर की ज़रूरत नहीं। तो वैसा आपको यहाँ पे एक्सट्रीमली गुड परफॉर्मेंस देखने मिलेगा हीटिंग के मामले में। बहुत ज़बरदस्त हीट होता है और मस्त आपकी बैटरी जो है ड्रेन होगी, धड़ाधड़ आपकी बैटरी उतरेगी, जो कि यहाँ पे चार हज़ार एम एच की है। ये पाँच हज़ार एम एच की बैटरी वाला फ़ोन है। रात को इसको चार्ज करके रखो हंड्रेड परसेंट, तो सुबह जो है 91% पे ऑटोमेटिकली आ जाता है सिर्फ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको पता है ओलेड पैनल है, एमोलेड पैनल है, ज़्यादा जो है बैटरी ड्रेन नहीं करना चाहिए, लेकिन इसका प्रोसेसर इतना कमाल का दिया है सैमसंग ने कि जो है ज़बरदस्त आपकी बैटरी ड्रेन करते ही रहेगा। बेंचमार्क भी इसके कुछ खास नहीं है, मैंने अपने स्पीड टेस्ट में बता दिया, तो जाके आप देख सकते हैं, बेकार से बेंचमार्क्स है। लेकिन प्रोसेसर ओवरऑल अगर आप सिर्फ यूजेज की बात करेंगे तो एक्चुअल में अच्छा है, ये लैगी नहीं है और इससे आपका फ़ोन जो है स्लो वगैरह महसूस नहीं होगा। अब बात करते हैं कि दोस्तों कैमरा के बारे में, तो जो फ्रंट फेसिंग कैमरा यहाँ पे देखे रखा है सैमसंग ने, दैट इज टेन मेगापिक्सल का कैमरा। आईफोन्स में ट्वेल्व मेगापिक्सल का आगे और पीछे पूरे ट्वेल्व मेगापिक्सल के कैमरा आते हैं। सैमसंग ने यहाँ पे टेन मेगापिक्सल का कैमरा दिया है और पीछे जो है ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के कैमराज दिए हैं। ट्वेल्व और ट्वेल्व जो है वो वाइड और अल्ट्रा वाइड है और सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो टेलीफोटो जूम लेंस है जो थ्री एक्स तक है, जो कि मेरे हिसाब से स्मार्ट मूव है। जब आप मेरा कैमरा कंपैरिजन देखेंगे twelve pro max versus S twenty one ultra का, तो आप शॉक हो जाएंगे। इंटरनेट पे आपने जितने कैमरा कंपैरिजन देखे हैं उसके अंदर क्या मैनिपुलेशन किस लेवल का किया हुआ है I don't know, लेकिन आप शॉक हो जाएंगे जो उसका टेलीफोटो जूम लेंस है उसके परफॉर्मेंस से और जो बाकी की चीज़ें हैं ओवरऑल कैमरा की परफॉर्मेंस मैं बहुत शॉक हुआ और बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट भी हुआ। कुछ चीज़ें अच्छी है लेकिन कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा बुरी है, इतनी ज़्यादा बुरी है कि अनएक्सेप्टेबल है। मैं रुका हूँ इसलिए वीडियो पूरी तैयार है, कल Instagram पे बता चुका हूँ। ये जो केस नज़र आ रहा है आपको मेरे ट्वेल्व प्रो मैक्स के ऊपर, ये जो केस है, ये केस के मैन्युफैक्चरर ने उस वीडियो को किया है स्पॉन्सर, और उससे मुझे वो जो इंटीग्रेशन वाला पार्ट है जो कि एक मिनट का होगा उसका अप्रूवल आना बाकी है, तो अप्रूवल जैसे आएगा मैं वीडियो पब्लिश कर दूंगा। क्योंकि क्या है ना, पैसा बनाना भी जरूरी है। अभी हम काम करें, इतने महंगे महंगे गैजेट्स ले रहे तो पैसा कहाँ से आएगा, तो पैसा बनाना जरूरी है, इसलिए अप्रूवल लेना जरूरी है, थोड़ा सब्र कर लेना। तो यहाँ पे कैमरास बिल्कुल सेटअप जो है सिंपल है। यहाँ पे S twenty one ultra जैसा आपको कोई भी लेजर ऑटो फोकसिंग टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं दी हुई है, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा कि यहाँ पे ठीक है। और इसका हम लोग कैमरा रिव्यू भी करेंगे, कैमरा कंपेरिजन करेंगे, उसमें दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अभी मैं इसके बारे में ज़्यादा कुछ कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा हूँ इसके कैमरा से, क्योंकि S twenty one ultra के कैमरा से ही मैं डिसअपॉइंटेड हूँ। अब एक और चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं इसके यूज़र इंटरफेस के बारे में। देखिए यूज़र इंटरफेस जो है इतना खास नहीं है कुछ, इसके अंदर फीचर्स है काफ़ी सारे। अगर आप कैमरा मोड में चले जाओ तो यहाँ पे देखिए मोर में जाएंगे तो बहुत सारे फीचर्स है, लेकिन इसमें होता क्या है कि ये जो मोर में जाने के बाद आपके फीचर्स है ये एक्चुअल में बाहर होने चाहिए। जैसे आप फोटो में हो तो आपको पोर्ट्रेट मोड फोटो लेना है तो you have to go to more, और वहाँ पे जाके आपको जो है सर्च करना पड़ेगा यहाँ पे कि पोर्ट्रेट मोड कहाँ पे है, पोर्ट्रेट वीडियो कहाँ पे है। जबकि आईफोन में जो है ये बहुत ज़्यादा ईजी होता है, ठीक है। यहाँ पे एडवांस मोड्स है और आप आईफोन में भी दूसरे जो एप्लीकेशन है उसका इस्तेमाल करके इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आईफोन में देखिए अभी मैं फोटो ले रहा हूँ, मुझे पोर्ट्रेट लेना है, फट से मैं पोर्ट्रेट में चला गया, मुझे पैनोरामा लेना है, फट से पैनोरामा में चला गया। अगर मुझे यहाँ पे वीडियो लेना है, वीडियो में चला गया। वीडियो का रेजोल्यूशन, कुछ लोग बोल रहे थे कि आईफोन में वीडियो का रेजोल्यूशन ऐप से चेंज नहीं होता, तो यहाँ पे देखिए फ्रेम रेट भी चेंज हो रहा है, वीडियो का रेजोल्यूशन भी चेंज हो रहा है, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे स्लो मो में जाना है, टाइम लैप्स पे जाना है, सब चीज़ मैं यहीं से कर सकता हूँ, फटाफट मेरा काम हो जाएगा।
और यहाँ पे जो सिंगल टेक वाला फीचर दिया है जो कि सोशल मीडिया के लिए दे के रखा है इन्होंने, वो चीज़ जो है आईफोन के अंदर भी है, लेकिन उसके लिए अलग से टैब आपको ज़रूरत नहीं लगती। यहाँ पे आपको जो है फोटो मोड में भी आप रहेंगे तो इस तरीके से आप प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे, ऑटोमेटिकली देखिए वीडियो जो है वो शुरू हो गया है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, बट इसका इंटीग्रेशन जो है और अच्छे से होना चाहिए, यूज़र इंटरफेस को और ईजी बनाना चाहिए ताकि लोग जो यूज़ करते हैं इसको वो फटाफट जो है यूज़ कर पाए। इसके अलावा यूज़र इंटरफेस देखेंगे तो ठीक है, इतना कुछ खास नहीं है। जैसे मुझे वहाँ पे थोड़ा कार्टूनिस्ट टाइप के आइकन्स लगे तो यहाँ पे भी लगे, लेकिन आप लॉन्चर्स वगैरह लगा सकते हैं आउट ऑफ द बॉक्स, जिसको झमेला नहीं करना है उसके लिए मुझे इतना कोई खास नहीं लगा यूज़र इंटरफेस आईफोन के मुकाबले। अब लोग बोलेंगे कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और आईफोन में जो है तुम्हारे सिक्सटी हर्ट्ज़ वाला है, तो यहाँ पे स्मूथनेस देखिए आप, अगर आप स्मूथनेस देखेंगे आईफोन का तो ये iOS की वजह से पॉसिबल है। और यहाँ पे देखिए जब मैं दोनों के अंदर स्वाइप अप करता हूँ बॉटम से तो यहाँ पे आप देखेंगे जो स्मूथनेस है वो आईफोन में आपको ज़्यादा देखने मिलेगी। इसके अलावा कोई भी एप्लीकेशन जैसे मैं ओपन करता हूँ, सपोज यहाँ पे जो है डायलर ओपन करता हूँ, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा कोई फ़र्क महसूस नहीं होगा। स्लाइटली, एवर सो स्लाइटली, हाँ आपको सैमसंग फास्ट लगेगा, लेकिन अगर आप स्मूथनेस की बात करें तो यहाँ पे iOS के स्मूथनेस का मुकाबला कोई यूआई जो है वो नहीं कर सकता। यहाँ पे एक चीज़ जो मुझे ख़राब लगती है सैमसंग के फ़ोन्स में, जो कि S21 अल्ट्रा में भी है, इसके अंदर भी है, वो है हैप्टिक्स। अगर आपने आईफोन यूज़ किया तो आप समझ सकते हो, यूज़ नहीं किया तो आप समझ नहीं सकते इस चीज़ को, तो मेरे बोलने का फ़ायदा नहीं है, आप इस टॉपिक को छोड़ देना, इस पॉइंट को छोड़ देना। जो हैप्टिक्स है, इसका जो हैप्टिक फीडबैक है वो इतना कोई ख़ास नहीं रहता। इट फील्स वेरी चीप, इसका वाइब्रेशन जो है इट फील्स वेरी चीप, वो लेवल का नहीं है जो आईफोन्स जो सस्ते वाले उनमें भी आपको देखने मिलता है, वो लेवल का आपको वाइब्रेशन जो है और हैप्टिक फीडबैक इसके अंदर देखने नहीं मिलेगा। ओवरऑल अगर बात करें मेरे इंप्रेशंस की तो देखिए S21 अल्ट्रा से मुझे ये बेटर लगा। अब पैसे के मामले में सस्ता है। यहाँ पे जो चीज़ मुझे अच्छी लगी इसके अंदर वो ये है कि जो लुक है वो बेटर है उससे। ऑब्वियस सी बात है, प्लास्टिक का बैग दिया है, ये अनएक्सेप्टेबल है इतने प्राइस पॉइंट पे। और यहाँ पे वही प्रोसेसर अगर मुझे कम प्राइस में मिल रहा है तो अच्छी बात है। और यहाँ पे जो चीज़ मुझे सबसे अच्छी लगी इस फ़ोन के अंदर वो ये है कि S21 अल्ट्रा के अंदर आपको जो कर्व्ड एजेस दे के रखा है सैमसंग ने, इसकी वजह से जो मिस टचिंग है वो बहुत ज़्यादा होती है। आप कभी-कभी कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो कंप्लीटली स्क्रीन जो है अनरिस्पॉन्सिव लगता है, फिर आपको रियलाइज़ होता है कि यहाँ पे कहीं आपने जो है हाथ लगा के रखा है, तो इसमें एटलीस्ट वो चीज़ नहीं होगी। ये जो फ्लैट साइड्स वाले डिस्प्ले है ये देके सैमसंग ने अच्छा काम किया है मेरे हिसाब से। तो आप लोग बताइए कौन से टाइप के कंपैरिजन्स क्या देखना चाहते हैं S21 से रिलेटेड, जो भी आप देखना चाहते हैं let me know in the comment section below. और ये था मेरा impression as an iPhone user S21 5G के साथ। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.